Hello दोस्तों, मेरा नाम है शुभम त्यागी, स्वागत है आप सभी का हमारे को नए वीडियो में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hero HF100 के बारे में, जिसको रिसेंटली लॉन्च किया गया indian market के अंदर। तो ये मेरे सामने है बाइक, क्या कुछ इस बाइक के अंदर हमें देखने को मिलता है, किस प्राइस पॉइंट पर इस बाइक को लॉन्च किया गया है, सभी डिटेल में शेयर करूंगा आपके साथ में इस वीडियो के अंदर। और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो ज़रूर से इसको लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे कि फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उनको मिस ना कर पाएँ। साथ ही कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो थोड़ा सा अपना ध्यान रखें। और वीडियो को स्टार्ट करते हैं सिनेमैटिक शॉट्स के बाद। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिनेमैटिक शॉट्स आपको कैसे लगे हैं कमेंट करके बताइएगा। और बात करें इस मोटरसाइकिल की तो Hero की तरफ से ये अभी एंट्री लेवल मोटरसाइकिल बन चुकी है, जो कि है Hero HF100। इससे पहले जो बाइक की रेंज स्टार्ट होती थी Hero की, वो होती थी एच एफ डीलक्स से, और ये मोटरसाइकिल जो है वो design wise H F deluxe पर ही बेस्ड है। प्राइस की बात करें तो इस बाइक को लॉन्च किया गया है forty nine thousand four hundred rupees Delhi showroom price के साथ में, और ये इंडिया के अंदर Hero की सबसे सस्ती मोटरसाइकिल बन चुकी है। तो क्या कुछ इसके अंदर आपको देखने को मिलता है अगर उसकी मैं बात करूँ तो बेसिक डिज़ाइन जो है वो एच एफ डीलक्स से ही लिया गया है। सेम आपको हेलोजन हेडलैम्प सेटअप देखने को मिलता है फ्रंट में, और टर्न इंडिकेटर आपको यहाँ मिल जाते हैं वाइट रिफ्लेक्टर के साथ में। और व्हील की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको 18 इंच के ब्लैक अलॉय व्हील देखने को मिलते हैं। और टायर की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको ट्यूब वाला टायर मिलता है, ट्यूबलेस इसके अंदर आपको नहीं मिलेगा। सी एट के टायर बाइक के अंदर दिए गए हैं। और फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आपको बाइक के अंदर देखने को मिलता है। साइड लुक की बात करें तो ओवरऑल आप देख सकते हैं साइड का डिज़ाइन। साइड से बाइक जो है वो कम्प्लीटली बेस्ड है एच एफ डीलक्स पे। टैंक के ऊपर Hero का स्टिकर आपको मिल जाता है। 9.1 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। यहाँ पर नीचे यूटिलिटी बॉक्स मिल जाता है। इंजन की बात करूँ तो सत्तानवे पॉइंट दो C C single cylinder air cool four stroke two valve engine आपको मिलता है। किक स्टार्ट के साथ में ये बाइक आती है। इलेक्ट्रिक स्टार्ट का यहाँ पर आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलता। और Hero की एक्सेंस टेक्नोलॉजी के साथ ये बाइक आती है। HF100 का स्टिकर आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। साथ में बाइक के अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम देखने को मिलता है। ये एग्जॉस्ट प्लेट है जहाँ पर पूरा क्रोम का यूज़ किया गया है। और रियर में आपको spring loaded twin shock absorber देखने को मिल जाते हैं। सस्पेंशन थोड़ा सा आपको अलग मिलेगा एच एफ डीलक्स से रियर के अंदर। उसके अंदर यहाँ पर ग्लास आता है और इसके अंदर नहीं दिया गया है, तो यहाँ पर विदाउट ग्लास आपको देखने को मिलता है। टेल सेक्शन की तरफ चलते हैं। बाकी आप यहाँ देखेंगे ये ग्रैब हैंडल है जो कि नॉर्मल पाइप के ऊपर दिया गया है।
और यहाँ पर बेसिक डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है ग्रैब हैंडल का। टेल लुक की बात करें तो आपको बल्ब टेल लैम्प सेटअप देखने को मिलता है। नीचे की तरफ आप मड गार्ड देख सकते हैं, नंबर प्लेट की पोजीशन आपको मिल जाती है। और रियर टायर की मैं बात करूँ तो रियर के अंदर भी आपको 18 इंच का टायर देखने को मिलता है अलॉय व्हील के साथ में। और टायर दोनों ही आपको ट्यूब वाले मिलते हैं, ट्यूबलेस टायर इस बाइक के अंदर नहीं दिए गए हैं। क्योंकि बाइक की कॉस्ट को थोड़ा कम रखना है तो उस हिसाब से कॉस्ट कटिंग आपको देखने को मिलेगी। बाकी गियर वगैरह की बात करें तो चार गियर के साथ में बाइक आती है। और बेसिक एक्सेसरी में आपको लेडीज़ फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है, लेग गार्ड वगैरह आप लगवा सकते हैं, अलग से होगा। सीट की बात करें तो लॉन्ग एंड वाइड सीट आपको देखने को मिलती है, आराम से दो लोग इस पर बैठ सकते हैं। फ्यूल टैंक ओपनर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात करूँ यहाँ पर तो आपको देखने को मिलता है एनालॉग यूनिट, जहाँ पर एनालॉग स्पीडोमीटर आपको मिलेगा, एनालॉग ओडोमीटर मिल जाता है, फ्यूल गेज मिल जाएगा, इंजन चेक लाइट मिल जाती है, हाई बीम और न्यूट्रल की लाइट आपको इसके मीटर में देखने को मिल जाती है। इधर स्विचेस की अगर मैं बात करूं तो आपको यहाँ पर हाई बीम लो बीम का स्विच मिलता है, पास वगैरह का कोई स्विच नहीं मिलेगा। इंडिकेटर हॉर्न आपको मिल जाता है, क्लच लीवर इधर मिल जाता है, हैंडल बार आपको ब्लैकआउट ट्रीटमेंट के साथ में देखने को मिलेगा। और इस साइड में आपको कुछ नहीं मिलता है, मतलब इलेक्ट्रिक स्टार्ट वगैरह कोई ऑप्शन इस बाइक के अंदर नहीं मिलता है। मिरर आपको बेसिक दिए गए हैं जो कि ब्लैक कलर के आते हैं। तो ये है ओवरऑल वॉक अराउंड। बात करें इस बाइक के कंपटीशन की तो ये बाइक जो है वो सीधा कॉम्पीट करती है बजाज सी टी हंड्रेड जैसी मोटरसाइकिल्स के साथ में। और indian market के अंदर Hero ने इस बाइक को उन लोगों के लिए लॉन्च किया जो कि एक बजट सेगमेंट के अंदर अच्छी माइलेज वाली मोटरसाइकिल लेना चाहते हैं और जो डे टू डे लाइफ में कम्यूट करते हैं या फिर जिनका कमर्शियल एक्टिविटी के लिए जिनको टू व्हीलर चाहिए, जैसे कि जो टू व्हीलर कैब्स वगैरह के तौर पर यूज़ करते हैं, तो उनके लिए ये एक अच्छा ऑप्शन है। कम बजट के अंदर आपको अच्छा माइलेज देने वाली मोटरसाइकिल ये मिल जाती है और मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा डिसीजन है Hero का। और एच एफ डीलक्स के इस बेस वेरिएंट से अगर आप कंपेयर करते हैं तो अप्रोक्स आपको दो से ढाई हज़ार रुपये ये सस्ती पड़ जाती है। और बाइक के डिज़ाइन के अंदर कोई भी कमी नहीं रखी गई है Hero की तरफ से, तो काफ़ी अच्छा मुझे ये लगा है। बाकी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे कि फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके।